आज आपको पता चलने वाला है कि इंस्टाग्राम के आकाउंट को केसे पर्मानेटली आप डिलेट कर सकते हो इसके लिए आपके पास दोनों चीस होना चाहिए पेले में आपका पासवड होना चाहिए और दूसरे में आपके पास एक आकाउंट को लॉगिन होना चाहिए जि आपर open करना है देन इधर में आपको उपर में three line दिखा देगा उसमें click करो देन इधर में setting and privacy option में click करो नीचे आपको बस scroll करना है जैसे यहां पर scroll करते हो तो इधर में आपको एक option दिखा देगा help option उस help option में बस आपको click करना है help option में click करने बात आपके सामने बहुत अप्सन दिखने हो लिए मिल जाता है लेकिन यहां पर आपको चार नंबर में जो अप्सन आपको दिखाए देगा यहां पर उपर में आपको एक अप्सन दिखाए देगा डिलीट यहां पर उपर में आपको एक अप्सन दिखाए देगा delete your account, उस option में जैसे यहां पर click करते हो, तो आपके सामने कुछ इस तरफ सब page load होता है, इधर में आपको कुछ नी से scroll करना है, scroll करने बाद बहुत टाइम के बाद आपको पता चलता है, कि इधर में delete option है ये नहीं, तो इस problem को solve करने के लिए आपको उपर में आपको एक option दिख करते हो, तो आपको बस यहां पर नीचे कुछ scroll करना है, scroll करने बाद इधर में आपको delete your account option का एक option आपको देदेगा, blue color का, उस option में जैसे यहां पर click करते हो, तो आपका चुट delete your account का page कुछ open हो जाते है, page यहां पर आच्छा तरिकर से खुलने ही बाद, यहां पर Instagram आपको क्लिक करना है, इतना ही करने बाद नीचे आपको re-enter your password option में क्लिक करके, इधर में आपको password को कुछ डाल लेना है, इतना ही कुछ डालने बाद नीचे आपको एक blue color का option दिखाए देगा, delete और आपका username आपको दिखाए देगा, उस option में जैसे आपको click करते हो, इधर में आप आपको ok कर देना है, जैसे आपको ok कर देते हो, आपका account एक second के अंदर permanently Instagram के अंदर guide हो जाएगा, मतलब delete हो जाएगा permanently